हेलो स्टुडेंट्स वेलकम टू केमिकल साइन्स और आज का हमारा टॉपिक बच्छो बहुत इंपॉर्टेंट नेम रियक्शन डाई एजोनियम कप्लिंग है ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको देखे सबसे पहले बच्छो मा आपको बताता हूँ डाई एजो का मी पहले भी सुना होगा ना उस कंपाउंड की किसी और के साथ हमें कपलिंग कराने मतला उनका आपस में अटेच करना है कपल कराना है तो चलिए देखे पर थोड़ा सस्का बारे में देख लिए क्या रहा है एरोमेटिक डाई एजोनियम साल्ट रियक्ट विद फिनॉल नैप एंट यहां टुफर्म हाइली कलर डाई एजो कंपाउंड एजो डाई एक इसका नाम एजो डाई है क्लियर क्या अरोमेटिक डाई डाई इन तीनों के एक्जामपल हम देखेंगे तो फ़ईली कलर्ड एजो गंपाउंड ठीक है एक हाइली कलर्ड डाई होती ही जो आपने पहले भी पढ़ी हो गया है ठीक है डाइजो डाइजो इसलिए बोलते है नाइटोजन वाली डाय है ठीक है this reaction is known as coupling reaction क्या बोलते हम इसे coupling reaction क्योंकि इसमें product आपके coupled product मिलते हैं ठीक है देखिए the diazo the diazonium cation usually attack on the aromatic ring of phenol or amine if in para position ठीक है usually तो कहां coupled होना है para position because of steric hindrance in the ortho position ortho position क्या होती है hysterically hindered रहती है तो obviously बात है para में कम hysteric hindrance रहता है तो coupling जो है para में होगी but in case if the para position is already occupied then the coupling occurs in the ortho position अब आपके पास कोई second choice नहीं है अगर ऐसा होता है तो ठीक है para position आपके already occupied रहती है बच्चों तो हम क्या करेंगे फिर उसको ortho position पे ही उसे coupled करवाएंगे clear है तो चल तो इस reaction का example देखें अब आप एक die azonium compound ले रेते हैं die means 2 ठीक है और azonium salts आपने पहली भी पढ़े है ठीक है तो आप चाहो तो मैं इसको die azonium का chloride salt ले लेता हूं ठीक है और इसका reaction बच्चों मुझे कराना है फिनॉल के साथ इसकी coupling मुझे किसां करानी है फिनॉल के साथ कर रहा नहीं है यह रहा आपका phenol ठीक है और यहां पर एक hydrogen दिखाएता हूं क्योंकि इसी position में आप पे coupling होने वाली है clear है तो आप इसमें डाले बच्चों कोई base NaOH ठीक है और यह coupled हो जाएंगे आपस मैं like coupled देखो मैं दिखाता हूं कैसा coupled हो जाते है like देखे and double bond N और again यहां पर ring और यहां पर कौन है आपका OH ठीक है this is OH clear है तो यह आपका बच्चों coupled product है ठीक है इसी को हम लोग बोलते है diazonium coupling इस reaction का particular name है diazonium coupling clear है अब name reaction है तो with mechanism ही पूछी जाती है तो मैं इसकी mechanism भी आपको discuss करता हूं देखे बच्चों mechanism इसकी easy है को इतना complications इसमें नहीं आने व ठीक है सबसे पहला दीखे मैंने आपको क्या दिखाया कि इसमें आप NaOH डाला हुआ ठीक है यह रहा बच्चों मेरा phenol और प्लस इसमें मेरा डाला क्या NaOH यस क्या बनेगा यह OH और phenol का जो acetic hydrogen होता है H क्या बना लेंगे एक H2O बना लेंगे और यह बन जाएगा आपका phenoxide ion और प्लस H2O ठीक है अब phenoxide ion sodium का salt बनेगा ठीक है solution की form में आके तो phenoxide ही रहेगा ions ब्रेक हो जाएंगे ठीक है तो यह इसका step फर्स था देन second step देखिए बच्चों क्या होता है ठीक है second step है बच्चों हम सबसे पहले अपना die azonium salt लेके आते हैं ठीक है यह रहा मारा die azonium salt and triple bond and एक में plus charge एक में lone pair ठीक है यह रहा इसका chloride वगर मैंने हटा दिया है ठीक है अब देखिए इसमें reaction ऐसे नहीं रहता है पहले इसका regulating structure बनाएंगे like this इसके lone pair recover करेंगे तो देखो क्या बनेगा यह रहा and plus charge हड़ गया lone pair वापस आ गया क्योंकि electron आ गए है bond से और यहां रहे गए आपके दो electron but इस nitrogen का loss हो गया तो इसके पर क्या है एक plus charge appear हो गया है yes ठीक है न चलिए तो अब हमें यह को यह resonating structure है ठीक है एक दूसरे के इस वाली form से ही यह react करेगा चलिए अब आप ले आईए अपना phenoxide iron यह रहा बच्छा हमारा phenoxide iron ठीक है और यह रहे इसके double bond इसके से दिखा जेता हूं ठीक है तो और नीचे को देख लेते हैं sorry यह तो एक step है reversible नहीं है ठीक है चलिए अब इसका graduating structure आपको जानते हो ऐसे कुछ होता है इस तरीकी से और इसका यहाँ attack ठीक है क्या होगा यह double bond यहाँ shift तक और यह double bond यहाँ आएगा पहले negative form में और negative form का क्या हो जाएगा यहाँ पर nitrogen में attack हो जाएगा yes चलिए करके देखते हैं यह रहा बच्छो मेरा diazonium and double bond and positive positive में इसका attack हो गया मतलब bond बनी गया like this ठीक है यह रहा double bond और यहाँ पर एक hydrogen होगा understood है और यह पुराना double bond है और यहाँ पर भी क्या होगा double bond बनिया है यह देखिए ठीक है then next step यह step समझ में आया ना जो जो आपको arrow लगा के दिखाए थे वैस मैंने वही कर दिया ठीक है इससे मैंने और कुछ additional नहीं किया है बच्छों चलिए आगे चलते हैं अब भाई इसकी इस रिंग के chromaticity आपको retain करनी है ठीक है तो क्या होगा इसकी shifting इधर कीजिए मतला H को भगा दीजिए H को free करें क्योंकि आपने H आपको release करना है और देखिए क्या होगा जब यह negative charge मतला यहाँ double bond बनेगा तो obviously बात यहाँ break होना मतला shift होना पड़ेगा और then इसकी shifting को फर्दर oxygen में हो जा यह हो जाएगा देखिए यह double bond यहाँ पर नया double bond यहाँ पर भी यह shift होके जो बना था ठीक है और single bond O negative clear है और यहाँ से आपने यह करा है minus H positive किया है H positive वहाँ लग जाएगा yes तो यह आपका क्या बन गया coupling reaction हो गई है और यह आपका डाई azonium compound बन गया है ठीक है यह डाई azonium dye है किसी दिखाया था ठीक है एजो डाई एजो means nitrogen dye मतला coloring compound clear हुआ चले एक example और discuss कर लेते हैं ठीक है अभी जो हमारे example था बच्चो अलकोहल वाला था मतलब phenol का वैसा करते है amines का कर लेते हैं ठीक है aromatic amine का तो वह भी बहुत simple है देखें तो step first यह पहले ऐसा करते है reaction लिख लेते है यह हमारी complete reaction हो जाएगी बच्चो इसकी कुछ इस तरीके से ठीक है n ठीक है amine लेना है तो n me का whole twice मैंने यह ले लिया है ठीक है clear है चले तो यह रहा इसका reaction का product simple simple आप जानते हो क्या करना है आपको n double one n और n का connection सीदे इस पैरा पोजी सेन में ठीक है लाइक दिस और जो जैसे group था as such छोड़ देना है ठीक है तो यह आपका बन गया product ठीक है इसका नाम है पैरा डाइमिथाइल अमीन डाइजो बेंजीन ठीक है चले तो इसकी अब इस reaction का भी mechanism देखते हैं इस reaction का mechanism भी बहुत ईजी है जैसे आपने पहला देखा था बिल्कुल सेम एस अज़टेस है ठीक है देखिए step first ले लेते हैं अब इसमें आपको देखो अब इसमें आपका बेस डालने की जरूबत नहीं है आपको क्योंकि यहाँ पर आपका कोई phenoxide आयन तो हमें बनाना नहीं है ठीक है यहाँ पर तो already lone pair species है ठीक है यह ऐसे ही बन जाता है बहुत easily देखिए कुछ इस तरीके से हो जाएगा इधर से बनाते हैं like कुछ and इसमें plus charge यह देखिए ठीक है फिर यह क्या करता है आपको पता है इस species का attack तो होना नहीं है पहले से क्या करना है हमें change करना है इसके shifting इधर कर दीजिए अब जो first वाला nitrogen है वहाँ पर क्या जाएगा आपका plus charge आ जाएगा like यह देखिए ठीक है अब इसमें बच्चा आपना second reactant molecule ले आईए जो आपका amine है तो यह रहा बच्चा आपका amine n m e का hold twice और जो double bond जासे थे आप ऐसे ही बना लेंगे तो कैसे ही बना लेजिए तो आपको side change करने ही पड़ेगी ठीक है आप open नीचे बनाएंगे तो आपको इधा के side से shifting दिखाना पड़ेगा ठीक हो तो क्या है conjugated molecule है ना कहीं से भी दिखा लेजिए चले करते हैं start क्या होगा sifting इसके sifting और इसके sifting इधर ठीक है बिलकुल as it is चल रहा है जैसे अगर आपने पहला वाला एक्जाम पच्छे से देखा है तो आप खुदी कर लोगे बच्चो तो यह रहा हमारा और यह रहा लोन पेर इसके पास भी लोन पेर और इसके साथ सिंगल बॉंड पैरा पोजिशन से लग जागा बट यहां पर एक hydrogen भी होगा ठीक है एक डबल बॉंड यह सिप्ट हुआ है यहां पर अल्रेडी है और यहां मनिया पर डबल बॉंड एंड me का whole twice with plus charge clear ठीक है ना आगे बढ़ते हैं अब shift कीजिए अब इसकी aromaticity आपको वापस लानी है तो h positive हटा आईए और is bond को यहां shift और is bond को इधर shift ठीक है तो क्या बनेगा देखिए and double bond n और single bond अब यहां पर आपके ring बन जाएगे ठीक है ring मतलब यह double bond यह और double bond shift हो के यह और यह single bond and m e का whole twice with one lone pair देख लिए ठीक है बस यहां से आपने यह करना है minus h positive करना है ठीक है वो h positive उसके c l negative कर से h c l बना लेगा वाई product है हमें उनसे कोई लिना देना नहीं है फिलाल ठीक है तो जो product इसका नाम लिख देते हैं this is para dimethyl ठीक है ठीक है ठीक है क्या है para में क्या है para में product है ठीक है ठीक है this is para dimethyl amine या amino amino azobenzene azobenzene clear तो देखे एक example आपका और discuss हो गया ठीक है तो यह ठीक है napthol वाला example भी लिखा था ठीक है उसको भी discuss कर लेता है वो भी आपसे पूछा जा सकता है exam में तो next example ठीक है alpha napthol ले लेता है ठीक है alpha napthol तो देखे यह रहा आपका diazo compound and triple bond and cl negative and positive ठीक है plus alpha napthol ले लिजिए napthol आप जानते होगे यह देखे ठीक है alpha position में तो यह इसका alpha carbon यहां पर क्या है आपका oh clear तो यह आपका बच्चो alpha napthol तो reaction के product क्या बनेंगे मैंने बताया था ना जब आपका इसका और पैरा position free होगी ठीक है अन occupied रहेगी तब तो आपका coupling होगी पैरा position में होगी अगर in case यह नहीं होती है अवेलेबल नहीं होती है कम already occupied होती है तो आप क्या करेंगे इसको beta position में लगा देंगे ठीक है तो इसका product क्या बनेगा देखें product कुछ ऐसे बना देता हूं है and double bond N ठीक है एन की bonding कहा करने है आपने इस position में मतलब यह रही आपकी ring और यह रहा आपका OH ठीक है और इस ring के साथ एक ring अल्यदी attached है like this यह देखें ठीक है तो यह रहा आपका product इसका तो और यह आपका alpha napthol है ठीक है बच्छों क्या है alpha sorry alpha napthol ठीक है चलिए अब beta napthol के साथ भी एक बार देख लेते हैं beta position and triple bond ncl negative positive plus अब आपको यह रहा है ठीक है तो मैं beta napthol अबना के दिखाता हूं आपको यह रहा बच्छों ठीक है alpha अब alpha position नहीं बनाने मुझे बीटा बनाना है this one is beta तो यह रहा आपका बीटा napthol ठीक है आप चाहिए आपको फिर alpha बीटा ठीक है गामा और डेल्टा इस तरीके से होता है चलिए अब अब क्या है अब इसकी पैरा पोजिशन तो अलेडियों की पाए है yes तो आपको फिर ortho position पे ही जाना पड़ेगा यह रहा इसका ortho position and और कुछ इस तरीके से उसके साथ एक ring आपकी और है ठीक है अब यह क्या है देखो इसका oh कहाँ था इस वाली position में यह इस की रही ortho और ortho में आपका compound बना हुआ है ठीक है clear हुआ yes अब आप जानते हो condition अगर पैरा पोजिशन आपके और रहती है तो फिर कहा होता है और थो पोजिशन में चले प्रोडेक्ट बनाते हैं तो प्रोडेक्ट कैसे बनेगा आप जानते हो यह रहा रिंग और यह रहा एंड डबल बॉंड एंड के साथ सिंगल बॉंड और सिंग हुआ होगा यह और थो पोजिशन में होगा मतलब इस पोजिशन में तो इसके नेक्ट में कौन है ओएज तो आपका मन कर नहांप आप कहीं भी ओज रखा दीजिए इसके किसी भी साइड ठीक है कुछ इस तरीके सो जाएगा देन उस ओएज के जस्ट ऑपोजिट साइड मत ठीक है तो आपको क्या सबजबाए डाइजने में ने बताई आपको इसकी मेकैनिजम बताई और सबसे इंपर्टेंट बाद अटेक कहा होता है हमेशा डाइजो कपल कहां पर होता है बच्चो पैरा पोजिशन में होता है बट इन केस पैरा पोजिशन अल्यूडिड टेक्चर में